ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
लड़ बच्चे पढ़ाने पड़ जा, शादी करनी पड़ जा, पेमेंट होता नहीं, आधे सल्फास खा के मरा लग रहे, क्या करे।
सबसे पहला तो गाँव बसता सबसे बड़ा मुद्दा मेरी निगाह में तो ठीक। दूसरा, हम यहाँ इस जो क्षेत्र गन्ने का क्षेत्र है, गन्ने का भुगतान दूसरा बड़ा मुद्दा, और तीसरा बड़ा मुद्दा है महंगी बिजली।
इनकी सरकार में अगर इनका कोई मंत्री है, विधायक है, इनकी जब कोई बात नहीं चलती तो लोग इतने तंग है, तो ऐसी सरकार का, ऐसे मंत्रियों का क्या फ़ायदा है।
यार सोलह से उन्नीस से भर्तियां पाँच से छः साल हो गए पेंडिंग पड़ी है, एक भी नया रोजगार दिया नहीं गया। और जो आदमी भी भर्ती किए गए पुलिस में भी वैसे भी वो संख्या आदमी भर्ती कर दिए गए।
नमस्कार साथियों, CCA में आपका स्वागत है। आज हम thanabhavan विधानसभा सीट के पिंडौरा गांव में पहुंचे हैं और जहां पर अ, हम गांव में अ, हम लोगों ने लोगों से बात की और गांव की जनता है यहाँ कि इस बार उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर क्या माहौल बनने वाला है। और अ, यहाँ से मुख्य रूप से अ, जो लोक दल के प्रत्याशी है अ, अशरफ अली खान जी है एक साइड, और दूसरी तरफ भाजपा से अ, गन्ना मंत्री सुरेश राणा जी है, जिनके अ, बताया जा रहा है कि अ, दोनों दलों को लेकर अ, इस बार चुनाव में अच्छी फाइट हो रही है। और अ, गांव की जनता का क्या मूड है इस बार चुनाव को लेकर, उनके क्या मुद्दे हैं, किन मुद्दों को लेकर गांव की जनता अ, बात करने वाली है और चुनाव को लेकर वो अ, किस तरह से देख रही है, हम इन्हीं मुद्दों को लेकर गांव के लोगों से बातचीत करेंगे। आइए जानते हैं कि इस बार अ, जनता के क्या सवाल है, क्या मुद्दे हैं लोगों के। जी अ, नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
जी अ, क्या नाम बाबूजी आपका?
महेंद्र सिंह तोमर।
जी जी अ, उत्तर प्रदेश में चुनाव है, अभी विधानसभा चुनाव है, आपको क्या लगता है क्या माहौल गांव-गांव में बन रहा है?
हाँ, हमारे गांव में तो भाई नब्बे परसेंट है।
जी जी क्या?
हम तो वोट जैत की देंगे, हमें कैंडिडेट नहीं देखना है, हमें तो जैत देखना है, हम तो जैत को वोट दे रहे। अरे यहाँ से हम के पूछना तो हमने तो तेरा भिन्न ट्रेकिंग करी गाजीपुर बॉर्डर पर, सरकार तो छह भिन्न की करवावे ट्रैकिंग अपने जवान पर, हमने तेरह भिन्न कर दी।
अच्छा, आप ये बताइए, पाँच साल हुए हैं सरकार को, आपको लगता है कि जो एक आम आदमी के मुद्दे हैं, अ, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, किसान, इन पाँच सालों में कुछ काम हुआ है किसान इनको लेकर?
हाँ हाँ, कुछ नहीं हुआ यहाँ तो भाई, कुछ नहीं हुआ यहाँ तो, बिल्कुल जीरो होएगी यहाँ तो, पहले तो भी खत्म। सुरेश राणा गन्ना मंत्री है, उससे मैं नु पूछना चाहता हूँ तो गन्ना कह रहा था तेरा पेमेंट हो गया के?
तेरा पेमेंट हो गया। और हमारे शामली मिल, इसमें गोगर मिल में गेट बंद करते, वेल्डिंग करते गाटर का, और यू मेरी जड़ मनु खड़ा था और नु कम पता देखे नु मैं इसको नु कह लगा जा भाग जा, हमारे पता मुकदमे हो जाएंगे, कट जाएंगे, तो भाग जा जा। नहीं हमने तो इसकी वोट दी थी, सोच के दी थी भाई कुछ क्षेत्र का करागा, इन्होंने करा कुछ भी। हमारे मिल की सड़क देख जाके तू अपनी मोटरसाइकिल पर जा नहीं सकता, सौ जगह पड़ेगा।
लेकिन किसान जो है या अ, किन मुद्दों से ज़्यादा अ, अ, मतलब देख रहा है कि परेशान हुआ है इस सरकार?
महंगाई दुनिया भर की इसने बढ़ा दी, पेट्रोल पे पीछे इतने इतने बढ़ा दिए, डीजल इतना बढ़ गया, किसान के के करेगा, कैसे पूर्ति करेगा अपनी? और जो इतना महंगाई भी बढ़ गई और पैसा इसको मिलता नहीं, कहाँ जाएगा? लड़ बच्चे पढ़ाने पड़ जा, शादी करनी पड़ जा, पेमेंट होता नहीं, आधे सल्फास खा के मरा लग रहे, क्या करे किसान? परेशान होकर तंग होकर इस सरकार ते परेशान होकर वोट देना पसंद करता नहीं बिल्कुल भी।
जानवर कहाँ रोकते हैं हमें,
जी बाबूजी, आ, आ, आपका क्या नाम?
नैन सिंह जी।
जी नैन सिंह जी, ये बताइए, अ, उत्तर प्रदेश में अभी अ, भुगतान की क्या स्थिति है, गन्ना भुगतान क्या आपके यहाँ से तो गन्ना मंत्री है सुरेश राणा जी, उनका कैसा सहयोग रहा है किसानों के साथ?
जी। कोई सहयोग किसान के साथ पेमेंट करवाने में उनका कोई नहीं रहा है। हाँ, पिछले सीजन का पेमेंट इस फैक्ट्री ने, हम इस फैक्ट्री में है
जोर के बोल ना मिर्जा।
और दो फैक्ट्री शामली thanabhavan, आज तक भी पिछले सीजन का पेमेंट रुक रहा। अब के नए सीजन को चलते को तीन महीने हो गए, यहाँ पर कोई पेमेंट नहीं आया।
परेशानियां किस तरह की होती है अगर भुगतान नहीं मिलता है?
परेशानी एक आदमी एक आदमी का लीवर खराब हो रहा या कैंसर हो रहा, पैसे दो किसान के हाथ में है नहीं, वे मरेंगे, बच्चे हैं परेशान, पढ़ाई नहीं दी, दी जा रही, कोई कुछ नहीं है।
सारी परेशानी फिर बचती नहीं कोई।
जी, अ, अ, आपका आपका क्या नाम?
अरे हमारा तो नाश करके दे पूरे युवा
मोनू चौधरी है जी।
अ, मोनू मोनू जी, ये बताइए, आप नौजवान हैं, अ, बेरोजगारी की की क्या स्थिति है या रोजगार की क्या स्थिति है आपके क्षेत्र में?
बस जी रोजगार तो कुछ है नहीं, बेरोजगारी तो पाँच साल तक बहुत ही, जितने भी नौजवान हैं सभी तंग है।
हम्म, हम्म, हम्म,
और बिजली में जैसे पहले व्यवस्था थी वो ख़राब हो रही, गन्ना किसान परेशान है, मिल की सड़क नहीं बन पा रही, पेमेंट नहीं होता टाइम पे।
हम्म।
यहाँ के जो मिल मालिक है वो भी ये बात कहते हैं कि सुरेश राणा जी से पेमेंट लो, वो मिल मालिक भी नहीं डरते। जो हमारे यहाँ के गन्ना मंत्री जी है उनसे यहाँ के जो मिल मालिक है वे भी डरने की बात नहीं करते, वो भी इन्हें खुली चेतावनी देते हैं। जो हमारे यहाँ के मंत्री जी है, गन्ना मंत्री जी, यहाँ के जो मिल मालिक है वो इन्हें खुली चेतावनी देते हैं, ऐसे मंत्री का क्या करना
चेतावनी क्या देते हैं आपको, मतलब किस तरह?
कि आप अपना पेमेंट गन्ना मंत्री से लो, हम सोसाइटी से गन्ना खरीदते हैं, वो हमारी मर्जी है कि हम दे ना दे। तो यहाँ के गन्ना मंत्री का मंत्री होने का क्या फ़ायदा है?
ये कैबिनेट मंत्री हो कभी इनकी इन इनकी कोई बात नहीं मानता। इनकी सरकार में अगर इनका कोई मंत्री है, विधायक है, इनकी जब कोई बात नहीं चलती तो लोग इतने तंग है, तो ऐसी सरकार का, ऐसे मंत्रियों का क्या फ़ायदा है।
एक 80 बनाम 20, एक योगी जी ने कहा कि ये चुनाव वो है, इसको आप कैसे समझ रहे हैं? जैसे उन्होंने कहा कि भाई आ, ये चुनाव इस बार 80 बनाम 20 के दो,
हम तो यही देख रहे जी, अब क्या गठबंधन की जीत होगी। इन लोगों की जो मतलब जो ये राजनीति करे हिंदू मुस्लिम पे, अब ये ख़त्म होगी। जितनी भी गरीब जनता है, सभी बिरादरी, सब इनकी बातों को समझेगी। जैसे ये राजनीति करे, जो ये लोगों को बहकाने का काम करे, लोगों में फूट डालने का काम करे कि कोरोना के मुद्दे पर करे कि पलायन कर लिया। अगर मैं गांव छोड़कर चला जाऊं तो मुझे गांव वालों ने पलायन करवा दिया। मेरा मन कर रहा कि मैं करनाल में रम्मा, या मेरा मन कर रहा कि मैं शामली में रम्मा, तो गांव वालों ने मुझे निकाल दिया। एक भी आदमी को आप जाएगा कराने में पूछ लो किसको पलायन पलायन करवाया। ये सब मुद्दे इनके झूठे हैं। इन लोगों की जो ये वीडियो बनावे हैं, एक मुसलमान को खड़ा कर लगे और मुसलमान को ये कह गए कि तू इनके विरोध की बात कर, और फिर उस वीडियो को दुनिया को दिखावेगे कि यूँ तो उस बिरादरी के आदमी को गाली दे रहा था और उस बिरादरी के आदमी को, इनकी सब बातों को लोग समझ गए। अब इनकी जो ये राजनीति थी या चलने की नहीं।
अभी जैसे मैं आपसे भी बात करूंगा, आपका क्या नाम?
मेरा नाम देशपाल है भाई।
देशपाल जी, विधानसभा चुनाव को लेकर पूरी पूरे देश में चर्चा है उत्तर प्रदेश चुनाव को लेकर। आप इस चुनाव को किस तरह देख रहे हैं? आपको क्या लगता है, क्या जनता के मुद्दे क्या है, अहम मुद्दे क्या है जिन पे चुनाव लड़ा जाना चाहिए?
भाई अगर मैं मुद्दे वाली बात करूँ तो तीन मुद्दे किसान के लिए सबसे खराब है, जो इन्होंने सबसे खराब काम करा किसान के लिए।
जी। हम्म।
सबसे पहला तो क्या बचता, सबसे बड़ा मुद्दा मेरी निगाह में तो, ठीक।
हम्म।
दूसरा, हम यहाँ इस जो क्षेत्र गन्ने का क्षेत्र है, गन्ने का भुगतान दूसरा बड़ा मुद्दा। और तीसरा बड़ा मुद्दा है महंगी बिजली, ठीक जी। ये तीन को मैं सर्वश्रेष्ठ मानूं।
लेकिन जब सरकार पावर में आई थी या सत्ता में आई थी, इसी सरकार ने कहा था कि 2022 तक हम किसानों की आय दुगनी कर देंगे और आ, किसान को किसान के लिए बहुत सारी लाभकारी योजनाएं होगी। इसको आप कैसे देखते हैं? वादे कैसे रहेंगे?
देखो, उन्होंने जो 2022 में कहा था कि हम आमदनी दूनी कर देंगे, जितनी हमारी उस दिन थी 2017 में वह भी नहीं रही,
हम्म।
आदि।
वह आधी होगी, दूनी के बजाय आधी होगी। दूसरी बात, यहाँ किसान भी सुन रहे हैं और आप इस बात को जाकर विशेष रूप से जहां भी जाओगे वहीं उठा दियो।
जी।
किसान को बर्बाद करने का एक बेहतरीन तरीका मिल वालों ने अपना लिया, सरकार की सह है। गन्ने का भुगतान किस्तों में करना, आठ दिन का छः दिन का जो भुगतान होता है ना, वो किसान को बर्बाद करने का सबसे बेहतरीन तरीका है।
अगर किसी को बर्बाद करना है, एक लाख रुपए आप मुझे दो और मैं आपको उन्हें बीस किस्तों में दूँ, आप देख लो क्या कर सको एक लाख रुपए का, आप कुछ नहीं कर सकते आप।
वो 2013 में एक एक खाई बनी थी शायद हिंदू मुस्लिम के बीच, अब क्या स्थिति है? दंगे के बाद कितनी चीजें सुधरी है?
देखो हमारी बात सुन ले, हिंदू कोई इस देश में कल तो नहीं आया और मुसलमान भी इस देश में कोई परसों तो नहीं आया, सदियों से रहते आने लग रही। अगर कोई बीच की खाई है तो वह इन्हीं लोगों की पैदा करी हुई है।
मैं तो देशपाल जी आज़ादी के टाइम पे, आज़ादी के टाइम पे हिंदू के मुकाबले मुस्लिम जो हैं ज़्यादा शहीद हो रहे, ज़्यादा हो रहे हिंदू के मुकाबले ज़्यादा शहीद।
हाँ बिल्कुल।
और जी जहाँ आप वो बता रहे बाईस में ऐसा होना था, नो होना था, किसान की आमदनी होगी आधी, बिजली के में गैस सिलेंडर हैं कहाँ थे कहाँ पहुँच गए।
एक हजार पर पहुंच गया।
मायावती के टाइम पे ये वो यूँ भी आरोप लगावे अब उसने चाबी ले ली थी, जब कोई सक्षम पेमेंट देने में नहीं था तो चाबी यहाँ रख दो, ये ही उस पर आरोप उल्टा यूँ लगावे कि उसने तो मील ही खोस लिए थे। उसका शासक इनसे मजबूत रहा, बसपा का इनसे भी मजबूत रहा।
बसपा का।
जब पर मैं हमने एक माल दे दिया उसके पैसे कोई नहीं देता तो यहाँ रख दो चाबी और इसे अपने को बंद कर लो तुम।
आ, नौजवान किस तरह से देख रहे हैं इस चुनाव को?
नौजवानों को तो कुछ मिला ही नहीं इसमें। नौजवान तो देख रहे हैं बस इसे गठबंधन को जिताओगे जब जाकर रोजगार मिल सके, तो मिलने का नहीं कुछ भी।
नौजवान
क्या स्थिति क्या है आपके यहाँ रोजगार की?
स्थिति यह है कि 2016 से 19 से भर्तियां 5 से 6 साल हो गए पेंडिंग पड़ी है, एक भी नया रोजगार दिया नहीं गया। और जो आदमी भी भर्ती किए गए पुलिस में भी, वैसे भी वो संख्या आदमी भर्ती कर दिए गए। मुंबई से बताओ, यूपी पुलिस में मुंबई से या महाराष्ट्र से बीस बीस हज़ार लड़के भर्ती हो रहे हैं यहाँ पे, तो क्या मतलब है वो कभी नौकरी करने नहीं आए। बिल्कुल भ्रष्टाचार का ऊंचा लेवल हो चुका है काफ़ी। रेलवे में भी धांधली कर दी, 2018 से भर्ती चल रही थी, अभी ट्वीट हुए बानवे लाख ट्वीट हुए, तो सरकार जब जाके जागी और भ्रष्टाचार का लेवल बिल्कुल 100% चल रहा है। एक भी लड़का, वीडियो की भर्ती देखो आप, 2018 की भर्ती, उसमें सतर उन्नीस सौ तिरपन की वैकेंसी थी, साढ़े सत्रह सौ बच्चे भर्ती जो करे वो फर्जी तरीके से लगा दिए। फिर वो तो उसकी जांच हो गई तो पता चल गया री एग्जाम देंगे। एक लड़का जो 2015 में तैयारी करने गया था, 2018 में पेपर दिया, उसके बाद 2021 में भर्ती कैंसिल होगी। बताओ, पंद्रह से लेके बाईस, सात साल उसकी उम्र के निकल गए, कैसे नौकरी मिलेगी उसको?
और अभी
अठारह से पच्चीस साल की उम्र जो उसकी नौकरी करने की थी वो तो निकल ही चुकी है। आगे आने वाले समय में मिलेगी नहीं मिलेगी, लगभग सत्तर परसेंट नौकरियों से तो वो हाथ ही धो चुका है।
तो बात यह है कि भ्रष्टाचार है बिल्कुल, युवाओं का तो युवा एक भी वोट नहीं करने का BJP को।
हम तो ही की बार मैं आपको पहले बोल दिया था, और जो हमारा भाई खिलाफ है भी, और चाहे हमारा बेटा लगाया, मैं चाहे बापू कहना पड़ियो का वोट गिरवाऊंगे इस पर भी, बापू वोट गिरता जो खिलाफ भी है।
चलिए चलिए, बिल्कुल।
हमने तो कुछ कर कर सब कर लिए अपने,
देखिए हम्म, इस बार बदलाव तय है।
पूरा बदलाव ने सफा है।
हम अ, thanabhavan विधानसभा सीट के पिंडौरा गांव में थे, जहां पर हमने अ, लगभग अ, सभी लोगों से बात की है। यहाँ जनता जनार्दन है और इस बार लोगों का कहना है कि बदलाव तय है। किसान मजदूर इस सरकार से नाखुश है और इस बार वो गठबंधन की सरकार को वोट करने जा रहा है और अ, उसी की सरकार आगे की- बनाने जा रहा है। CCA के साथ जुड़े रहे। धन्यवाद।